तो नमस्कार, bindaasmarketofstock में आपका फिर से स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं mps infotech ltd के बारे में। दोस्तों, ये एक आईटी सेक्टर कंपनी है और करंट प्राइस इसका एक रुपये का चल रहा है। तो क्या हमें इस शेयर को बाय करना चाहिए, क्योंकि केवल एक रुपये की कंपनी है और आईटी सेक्टर की कंपनी है और इस कंपनी के क्लाइंट्स मैंने देखे हैं दोस्तों, बहुत ही बड़ी कंपनी है, इसकी क्लाइंट्स बहुत ही बड़ी कंपनी इसकी क्लाइंट्स है, जो कि इतनी पैनी शेयर है, मतलब एक रुपये का पैनी शेयर है और उसके बड़े बड़ी कंपनी क्लाइंट्स हैं। तो क्या हमें केवल क्लाइंट्स के बेस पर इस कंपनी में इन्वेस्ट करना चाहिए? और सबसे बड़ी बात है कि कंपनी डेट फ्री हो गई है, तो क्या अब यहाँ से कंपनी ग्रो करेगी या हमें इसमें इन्वेस्ट करना चाहिए? क्या ये मल्टीबैगर बनेगा? सो हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। उससे पहले हम बात करते हैं कि कंपनी करती क्या है, उसका बिजनेस स्टैंडर्ड क्या है। तो यहाँ पर हम बात करते हैं कंपनी का सॉल्यूशंस। आईटी सेक्टर की कंपनी है तो क्या सॉल्यूशन प्रोवाइड कराती है? यहाँ पर देख दिखा रखा है बिजनेस सॉफ्ट, बिजनेस प्रो और साइन डोमेन्स, ठीक है। और यहाँ पर आर सर्विस कंपनी ने दिखा रखी है हम क्या क्या सर्विस देते हैं अपनी आईटी सॉल्यूशन के अकॉर्डिंग। एंटरप्राइजेस सॉल्यूशन और ई बिजनेस, ई बिजनेस में भी काम करती है, ठीक है। और यहाँ पर आप देख सकते हो एंटरप्राइजेस सॉल्यूशन में ही है बिजनेस सॉफ्ट और बिजनेस प्रो और ई बिजनेस, और यहाँ पर हार्डवेयर एंड नेटवर्क सॉल्यूशन, और यहाँ पर देख सकते हो बायोमेट्रिक्स, ठीक है। तो ये आर क्लाइंट्स, यहाँ पर हम देखते हैं कि कंपनी का जो क्या बोले क्लाइंट्स हैं, जो कस्टमर बेस है, क्लाइंट्स हैं, वो क्या, क्या है। बीबीसी है, एक सिटी बैंक है, फोर्ड और होंडा और डीसीएम। दोस्तों बीबीसी का नाम शायद आपने हो सकता है नहीं सुना हो, लेकिन सिटी बैंक, फोर्ड और होंडा, डीसीएम, इन चारों बहुत ही बड़ी कंपनियां हैं और चारों के नाम आपने सुने भी होंगे। सो डेफिनेटली कंपनी के पास क्लाइंट बेस बहुत ही बड़ी कंपनियां हैं। सो अभी हम इसका थोड़ा सा फंडामेंटली और एनालिसिस करके देखते हैं। तो MPS Infotecnics is engaged in the business of IT solution and products, IT enabled service, telecommunication, ठीक है। तो मार्केट कैप की बात करते हैं, 377 करोड़ का इसका मार्केट कैप है। आर ओ सी, आर ओ ई अभी नेगेटिव में चल रहा है। बुक वैल्यू है एक रुपये सत्तर पैसे की और करंट प्राइस चल रहा है इसका एक रुपया। तो यहाँ पर शेयर ओवर वैल्यूड तो नहीं है, ठीक है, प्राइस के अकॉर्डिंग, क्योंकि बुक वैल्यू के आसपास ही ये ट्रेड कर रहा है। और नेक्स्ट बात करते हैं कंपनी is almost debt free. ये कंपनी के पास बहुत ही अच्छी पॉजिटिव चीज़ है कि कंपनी के पास डेट नहीं है, कंपनी डेट फ्री है। एक तो ये बहुत ही छोटी कंपनी है और डेट फ्री है, तो काफ़ी अच्छी चीज़ है ये। और इसकी कॉम्पिटिटर्स की बात करते हैं तो एम्फासिस, टाटा एलेक्सी, ये इसके कॉम्पिटिटर्स हैं, जो कि बहुत बड़ी कंपनियां कॉम्पिटिटर्स हैं। सेल्स की बात करते हैं तो दोस्तों यहाँ मुझे सेल्स में कुछ खास ग्रोथ नहीं नज़र आ रही है, क्योंकि आप देख सकते हो कि ज़ीरो पॉइंट वन ट्वेल्व लैख से ज़ीरो पॉइंट वन टेन आ गया है यहाँ पर। और नेट प्रॉफिट की बात करते हैं तो वो भी नेगेटिव में चल रहा है, आप देख सकते हो। यहाँ पर प्रॉफिट एंड लॉस की बात करते हैं तो एक सौ छिहत्तर करोड़ से सेल्स आ गई है ज़ीरो पॉइंट सिक्स में। और यहाँ पर आप देख सकते हो नेट प्रॉफिट की बात करते हैं तो वो माइनस में चल रहा है। तो पहले तब भी प्लस में था, लेकिन ये यहाँ पर माइनस में चल रहा है। तो अभी हम क्या देख रहे हैं इस चीज़ में, यहाँ पर हम एक बार बोरोइंग की बात करते हैं। कंपनी के पास रिजर्व की बात करें तो बासठ करोड़ का रिजर्व पड़ा हुआ है और बोरोइंग के लिहाज से देखते हैं तो कंपनी के पास ट्वेंटी फाइव करोड़ की बोरोइंग है। तो जितनी इसके पास रिजर्व है उससे काफ़ी कम बोरोइंग है, तो हम इस कंपनी को डेट फ्री बोल सकते हैं। बिल्कुल भी डेट फ्री है, आपको डरने की ज़रूरत नहीं है। कंपनी डेट फ्री है तो काफ़ी अच्छी चीज़ है। यहाँ पर हम एक बार वो देखेंगे कि शेयर होल्डिंग पैटर्न कैसा है। प्रमोटर्स की होल्डिंग इसमें थर्टी वन परसेंट की हुआ करती थी एक टाइम पर, आज one point nine five percent की रह गई है। और एफ I I के पास पहले होल्डिंग थी लेकिन वो भी बेचकर निकल गई। पब्लिक के पास इसमें काफ़ी अच्छी होल्डिंग है, सारा माल पब्लिक के पास रखा हुआ है। नाइन्टी एट परसेंट की होल्डिंग आप पब्लिक में देख सकते हो। तो अभी हम चलते हैं इसके चार्ट की तरफ और देखते हैं कि कंपनी ने कितना रिटर्न निकाल के दिया है, कंपनी का पिछला परफॉर्मेंस कैसा रहा है, कंपनी कितनी पुरानी है शेयर मार्केट में आए हुए। सो यहाँ पर हम एक बार मैक्सिमम चार्ट ओपन करके देखेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो अट्ठाईस जनवरी 2000 को ये कंपनी आई थी, इक्कीस रुपये में इसका लिस्टिंग हुई थी जब ये शेयर आया था। उसके बाद कंपनी में बहुत खासी अच्छी खासी गिरावट देखी गई थी। आप देख सकते हो M P S Infotech share यहाँ पर आप देख सकते हो। लेकिन अभी क्या है कि इस कंपनी में कर्जा फ्री हो गई कंपनी, ये डेट फ्री हो गई है। यहाँ पर आप देख सकते हो काफ़ी गिरावट देखी गई थी, पैसों के पास चला गया था इक्कीस रुपये का शेयर आधा पैसे फाइव चौवन पैसे के करीब चला गया था। उसके बाद इसमें शेयर बीच में पाँच रुपये तक गया था, ठीक है। उसके बाद फिर गिरावट हुई, उसके बाद फिर तैंतीस पैसे तक गया, उसके बाद फिर ये शेयर गया था बीच में, आप देख सकते हो अकॉर्डिंग टू चार्ट हिस्ट्री दो तीन चार रुपये के पास गया था। फिर ये शेयर नीचे गया बीस पैसे के लगभग, फिर ये शेयर ऊपर आया है यहाँ पर अभी एक दो रुपये के लगभग डेढ़ रुपये के आसपास गया था। तो क्या हमें अभी इसमें बाय करनी चाहिए, बाइंग करनी चाहिए? दोस्तों मेरे अकॉर्डिंग ये शेयर बहुत ही छोटा सा शेयर है, बहुत ही पिद्दी सा शेयर है। वन ईयर का चार्ट देखते हैं तो कंपनी ने साढ़े नौ सौ परसेंट का रिटर्न अभी भी दे रखा है। यहाँ तक हम देखते हैं हाईएस्ट तो पंद्रह सौ परसेंट का रिटर्न दिया था। उसके बाद देख रहे हो कि आप share lower to lower circuit लगाया जा रहा है, मतलब लोअर टू लोअर लगा रहा है, हाई टू हाई नहीं लगा रहा है। मतलब यहाँ से आप देखते हो गिरता है फिर ऊपर चलता है, फिर गिरता है, फिर ऊपर चलता है, मतलब हर गिरावट जो है पिछले हाई से नीचे आ रही है। और यहाँ से आप देखोगे कि यहाँ पर 10 मार्च से 9 मार्च से एक रुपये का शेयर है और आज भी वो एक रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है। तो यहाँ पर आप इस शेयर में बाय करके चल सकते हो, लेकिन दोस्तों आपको ज़्यादा पैसा लगाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि पैनी शेयर है, ऑपरेटर्स का गेम इसमें चलता रहता है, ठीक है। सो आप हज़ार दो हज़ार रुपये लगाना, ज़्यादा पैसा नहीं लगाना है, ठीक है। और बाइंग लेवल की बात करते हैं तो यहाँ पर आप बाइंग करके चल सकते हो क्योंकि कंपनी डेट फ्री हो गई है और IT sector का क्रेज है ज़्यादा, ठीक है। आगे।
So as a penny as a penny share he treat करना है और पेनी शेयर ही है ये, क्योंकि ऑपरेटर्स आपको कभी भी ऊपर ले आके पटक सकते हैं और आप छोटे प्लेयर आप फंस जाओगे और ऑपरेटर आपको फंसा के निकल जाएंगे। सो आप हज़ार दो हज़ार पे ही लगाना, ज़्यादा पैसा नहीं लगाना है, ठीक है। बाकी हम बात करते हैं तो यहाँ पर एक कंसोलिडेट कंसोलिडेटेड फिगर में चला गया है शेयर। यहाँ से यहाँ पर इसका बेस बना हुआ है, एक रुपये के आसपास ये आता है और उसके बाद फिर बाउंस बैक मारता है। तो यहाँ पर आप बाउंस बैक सॉरी बाय कर सकते हो, ठीक है। और काफ़ी अच्छी खान अच्छी खासी क्वांटिटी आपको नहीं बाय करनी है, कुछ ही पैसा लगाना है। बाकी आप अपने लेवल पे रिसर्च कर लीजिएगा और अपने रिस्क के अकॉर्डिंग ही पैसा लगाना है, ठीक है। बाकी शेयर अगर शेयर अगर यहाँ पर बाय कर सकते हो तो इसका पहले फर्स्ट टारगेट रहेगा, फर्स्ट टारगेट रहेगा इसका एक रुपये तीस पैसे के आसपास, ठीक है। एक रुपये तीस पैसे के आसपास इसका टारगेट रहेगा यहाँ पर बाय करोगे तो। और बाकी आप लंबे समय के लिए होल्ड करोगे तो हो सकता है ये आगे शेयर जो है यहाँ पर आप देख सकते हो एक रुपये सत्तर पैसे या दो रुपये तक जा सकता है, ठीक है। शॉर्ट टर्म टारगेट रहेगा हमारा एक रुपये तीस पैसे का और लॉन्ग टर्म टारगेट रहेगा हमारा दो रुपये का। सो दोस्तों वीडियो एक बार अच्छा लगा हो तो लाइक करना, कमेंट्स करके बताना किसके पास कितने शेयर हैं और वीडियो को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। आपकी एक सब्सक्राइब का मुझे वेट रहेगा। सो आपकी सपोर्ट से बहुत मोटिवेशन मिलता है। So thanks for watching and subscribe now.